तो दोस्तों, यदि आप उत्तर प्रदेश पुलिस का तैयारी कर रहे हैं तो उत्तर प्रदेश पुलिस का एग्ज़ाम सत्रह फरवरी से अठारह फरवरी के बीच में होगा। तो इस वीडियो में आपको हिंदी के महत्वपूर्ण पचास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए जाएंगे जो सत्रह और अठारह जनवरी को आने वाले हैं। तो रट लो, यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे ज़रूर। तो यदि आप हिंदी की तैयारी कर रहे हैं उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए स्पेशल, तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। तो इसमें क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से ओष्ठ ध्वनि है, इनमें से ओष्ठ ध्वनि कौन है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, यानी यफ यानी फ फ क्या है? ओष्ठ ध्वनि है। यह जो यानी क्वेश्चन है वह बीएड 2003 के पेपर में आया था। नेक्स्ट क्या है, वॉवेल को हिंदी में हम क्या कहते हैं? वॉवेल को हिंदी में हम स्वर कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। यह क्वेश्चन बीएड 2002 में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें हम क्या कहते हैं? जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें हम अकारांत कहते हैं। क्या कहते हैं? अकारांत। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्या दिया है, कौन स्वर नहीं है? इनमें से कौन स्वर नहीं है? ब। ब क्या है? एक स्वर नहीं है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। यहाँ पर देख सकते हैं बीएड के पेपर में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं हिंदी के, तो बीएड के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण घोष है? इनमें से कौन एक वर्ण घोष है? तो कौन है? The. The क्या है? एक वर्ण घोष है। यह भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? भाषा की सबसे सबसे छोटी इकाई को हम अक्षर यानी वर्ण कहते हैं। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णमाला किसे कहते हैं? तो व्यवस्थित वर्ण समूह को हम वर्णमाला कहते हैं। व्यवस्थित वर्ण समूह को हम वर्णमाला कहते हैं। यह जो क्वेश्चन है वह यूपी टीजीटी हिंदी एग्जाम 2009 में आया था। निम्नलिखित में से कंठय ध्वनियाँ कौन कौन सी, यानी कंठ यानी जो कि गले से निकलती हैं। निम्नलिखित में से कंठय ध्वनियाँ कौन कौन सी हैं? तो ऑप्शन नंबर ए क और ख, ये सभी क्या हैं? कंठय ध्वनियाँ हैं। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से उच्चारण के स्थान पर मूर्धन्य व्यंजन बताएं। निम्नलिखित में से उच्चारण स्थान के आधार पर मूर्धन्य व्यंजन को बताएं। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर सी ड और ढ, ये सभी क्या हैं? मूर्धन्य व्यंजन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से अल्प प्राण वर्ण कौन कौन से हैं? इनमें से अल्प प्राण वर्ण कौन कौन से हैं? बी ऑप्शन क और ग, ये सभी क्या हैं? अल्प प्राण वर्ण हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आरआरबी एग्जाम 2003 में आया हुआ क्वेश्चन है, यानी हाँ यहाँ पर ऊपर दिया गया हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा घोष वर्ण है? इनमें से कौन घोष वर्ण है? म। म क्या है? एक घोष वर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक वर्ण व्यंजन नहीं है। इनमें से कौन एक वर्ण व्यंजन नहीं है? उ उ क्या है? एक वर्ण व्यंजन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि ओष्ठ्य नहीं है? इनमें से कौन सी ध्वनि ओष्ठ्य नहीं है? डी त क्या है? ओष्ठ्य ध्वनि नहीं है। यह जो क्वेश्चन है वह बीएड एंट्रेंस एग्जाम 2007 में आया हुआ क्वेश्चन है। आपके उत्तर प्रदेश पुलिस के एग्जाम में भी आ सकता है, तो रट लीजिएगा जरूर, यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी मानी गई है? हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी मानी गई है? तो ऑप्शन नंबर सी बावन मानी गई है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित में से नासिक्य व्यंजन कौन सा है? यानी कि जो नाक के माध्यम से निकलता है उसे हम नासिक्य व्यंजन कहते हैं। तो कौन है? इया। यह क्या है? एक नासिक्य व्यंजन है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, ए ए वर्ण क्या कहलाते हैं? ए ए वर्ण क्या कहलाते हैं? तो इसे हम कंठय तालव्य वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? ए ए कंठय तालव्य वर्ण कहते हैं। बी डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे हिंदी की मानक वर्णमाला में स्थान नहीं दिया गया है? ऑप्शन नंबर सी श्री को स्थान नहीं दिया गया है हिंदी वर्णमाला के मानक में। आगे क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में किस शब्द के द्वित्व व्यंजन है? इनमें से किस शब्द के द्वित्व व्यंजन हैं? किसके हैं? सी ऑप्शन दिल्ली के। आगे क्वेश्चन, स स स स स स ह कौन से व्यंजन कहलाते हैं? यानी कि जो जो चार दिए गए हैं, जो चार व्यंजन दिए गए हैं, यह कौन से व्यंजन कहलाते हैं? डी ऊष्म संघर्षी व्यंजन कहलाते हैं। ऊष्म संघर्षी व्यंजन कहलाते हैं। यानी कि स सलजम वाला स, स सकोट और स सफेरा वाला और ह हल, इन सभी को हम ऊष्म संघर्षी व्यंजन कहते हैं। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। छ छित्री ध्वनि किस स्वर के अंतर्गत आती है? यानी कि छत्री ध्वनि किस स्वर के अंतर्गत आती है? संयुक्त स्वर के अंतर्गत आती है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, हिंदी शब्दकोश में छत्र का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? यानी कि हिंदी शब्दकोश में छत्री का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? क के बाद आता है। ए ऑप्शन क्या है? बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, ज्ञ वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? ज्ञ वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? ज प्लस अ, ज य। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से अघोष वर्ण कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर डी स। स क्या है? एक अघोष वर्ण है। स सफेरा वाला को हम एक अघोष वर्ण कहते हैं। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है।
घ का उच्चारण कौन सा है? घ का उच्चारण कौन है? कंठ है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे क्वेश्चन, निम्नलिखित में से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? ज्ञ, यह क्या है? एक संयुक्त व्यंजन है। आगे क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है? ट, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे क्वेश्चन, कौन सा अमानक वर्ण है? इनमें से कौन सा एक अमानक वर्ण है? सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, भ। स वर्ण किसके संयोग से बनता है? स वर्ण किसके संयोग से बनता है? क प्लस स, क स। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी वर्णमाला के स्वरों की कुल संख्या कितनी है? हिंदी वर्णमाला के स्वरों की संख्या कुल ग्यारह होती है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर नहीं है? डी ज, ज क्या है? एक स्वर नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा ट वर्ग का नहीं है? इनमें से कौन ट वर्ग का नहीं है? घ, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे क्वेश्चन दिया गया है, हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है? हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो ऑप्शन नंबर बी तैंतीस है। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा पश्च स्वर है? इनमें से कौन सा पक्ष स्वर है? तो ऑप्शन नंबर ए आ, आ क्या है? एक पक्ष स्वर है। तो यह जो पेपर यह जो क्वेश्चन है वह NEET N T J R F exam 2005 में आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, खड़ी पाई वाले व्यंजनों का संयुक्त रूप से कैसे बनाया जाना चाहिए? खड़ी पाई वाले व्यंजनों का संयुक्त संयुक्त रूप कैसे बनाया जाना चाहिए? तो ऑप्शन नंबर बी खड़ी चौपाई को हटाकर, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विसर्ग से बना शब्द कौन सा है? विसर्ग से बना शब्द कौन सा है? निस यह निह सप्रिय, निह सप्रिय यह विसर्ग से बना शब्द है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। इनमें से कौन सा वर्ण स्वर है? इनमें से कौन सा वर्ण स्वर है? तो कौन है? ऑप्शन नंबर ए, ये क्या है? एक वर्ण स्वर है। निम्नलिखित में से अंतस्थ व्यंजन कौन सा है? यह, यह क्या है? एक अंतस्थ व्यंजन है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे क्वेश्चन, इनमें से ओ का उच्चारण स्थल कौन सा है? कंठ ओष्ठ। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। आगे क्वेश्चन, च और छ वर्ण का उच्चारण स्थान कौन सा है? च और छ वर्ण का उच्चारण स्थान कौन सा है? तालु, यानी तालु के माध्यम से च और छ बोलते हैं।
क ख ज फ ध्वनियाँ किसकी हैं? अरबी फारसी की हैं। क ख यानी सॉरी ख नहीं दिया है, क ग ज फ यह सब अरबी फारसी की ध्वनियाँ हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तालव्य व्यंजन है, इनमें से तालव्य व्यंजन कौन कौन से हैं? च छ ज झ, यह सभी क्या है? तालव्य व्यंजन, यानी कि जीभ के तलवे से बोले जाते हैं। कौन वर्ण घोष नहीं है? इनमें से कौन सा वर्ण घोष नहीं है? त, त क्या है? घोष वर्ण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शब्द में री स्वर नहीं है? किस शब्द में री स्वर नहीं है? तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर डी आज। आज शब्द में री स्वर नहीं है। तो I hope यह 50 महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए बहुत ही अच्छा होंगे, लाभदायक सिद्ध होंगे। तो रट लीजिएगा इन क्वेश्चन को, ये सभी पिछले एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं। तो एक बार इस वीडियो को जरूर से जरूर देख के जाएं, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर करें। तो बेस्ट ऑफ लक आपके उत्तर प्रदेश पुलिस एग्जाम के लिए।